दोस्तों, काफ़ी सारे लोग जो इलेक्ट्रॉनिक के क्षेत्र में नए होते हैं, उन्हें सोल्डरिंग आयरन से रिलेटेड एक प्रॉब्लम हमेशा फेस करनी पड़ती है। वो है सोल्डरिंग आयरन का प्रॉपरली वर्क नहीं करना। यानी कि कहीं भी आप सोल्डरिंग आयरन को चला रहे हैं, वहाँ पर सोल्डरिंग आयरन प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है। और दूसरा है बार बार उसकी Bit काली हो जाती है, जैसा यहाँ पर आप देख सकते हैं। और तीसरी बात है, इसको क्लीन कैसे करना है, ये सारे मेथड मैं आपको बताऊंगा, इसलिए इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लेना। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कर लेना। आई होप आप अभी तक लाइक कर चुके होंगे, साथ ही चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। अब यहाँ पर देखिए, जब भी आप ये काम स्टार्ट कर रहे होते हैं तो सोल्डरिंग आयरन चलाते समय ये प्रॉब्लम आपने कभी ना कभी ज़रूर फेस की होगी। देखिए, इसके जो Bit होती है हमेशा वो काम करते करते काली हो जाती है। अगर आप इसे क्लीन नहीं करते हैं तो इससे आप प्रॉपरली सोल्डरिंग नहीं कर पाएंगे। जैसे मैं किसी भी यहाँ पर किसी भी पॉइंट को सोल्डरिंग करता हूँ तो आप देख सकते हैं, इसको मैं पहले इस तरीके से लगाता हूँ। देखिए, इस वायर को, ये अच्छी क्वालिटी की वायर है। देखिए यहाँ पर प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा। देखिए, आपको थोड़ा सा मैं फोकस करवा के दिखाऊँ, ये देख सकते हैं यहाँ पर देखिए सोल्डरिंग आयरन की Bit काली है और जो नए लोग होते हैं उसे क्लीन करना भूल जाते हैं। ये देखिए, ये प्रॉपरली नहीं चिपक पाएगा, बार बार ये गिर जा रहा। तो जब तक हम इसे क्लीन नहीं करते हैं तब तक ये अच्छी तरीके से वर्क नहीं करेगा। और ये बार बार काली क्यों हो जाती है? देखिए, अगर हम किसी भी पॉइंट को सोल्डरिंग करते हैं तो वहाँ पे पेस्ट का लगाना ज़रूरी था। अगर प्रॉपरली हम पेस्ट का इस्तेमाल करते रहें तो ये काली जल्दी नहीं पड़ती है। और दूसरी बात है, इसे क्लीन कैसे करना है, तो क्लीन करने के लिए बहुत सारे लोग रेती वगैरह का या फिर इस तरीके का एक पत्थर आता है जिसमें घिस के क्लीन हो जाता है। अब यहाँ पर इस तरीके से आप अगर घिसते रहेंगे तो ज़्यादातर घिसने से क्या होगा, आपकी Bit जल्दी जल्दी ख़त्म होते रहेगी। तो इसका एक एक छोटा सा सॉल्यूशन मैं आपको देता हूँ। इस तरीके का स्टील ब्रश आता है जिससे आप बर्तन वगैरह धोते होंगे। आप नहीं धोते तो कोई बात नहीं, घर पे कोई ना कोई ज़रूर धोता होगा। तो स्टील ब्रश पे आप ईजीली इस तरीके से घिस कर क्लीन कर सकते हैं। देखिए, सोल्डरिंग आयरन की Bit तुरंत क्लीन हो चुकी है। अब यहाँ पर देखिए, इस तरीके से तो आप खुला छोड़ नहीं सकते, या तो पुरानी कटोरी ले लीजिए या तो एलईडी बल्ब का इस तरीके से आप इसको लेके कहीं पे फिक्स इस तरीके से कर दीजिए और आप इस तरीके से इसको क्लीन कर सकते हैं। अभी ये मूव कर रहे हैं, लेकिन एक जगह पे आप इसको फिक्स कर देंगे तो ईजीली आप इससे क्लीन कर सकते हैं। जब भी यह काली होती है तुरंत इसको इस तरीके से रगड़ लो, या फिर एक काम और कर सकते हो, थोड़ा सा इसमें आप सोल्डरिंग पेस्ट लगा लो और इस तरीके से घिस लो और तुरंत यह चमक जाएगा। आपको दिखाने की कोशिश कर दो, देखिए अब तुरंत ये चमक जाएगा। अगर आप लगातार ऐसे करते रहें तो आपका Bit तुरंत काला नहीं होगा और ईजिली यहाँ पर ये देखिए मटेरियल आपका चिपक जाएगा। अब यहाँ पर इस स्टील ब्रश के बेनिफिट्स मैं आपको बताता हूँ। अगर आप इसमें इस तरीके से घिसते रहेंगे तो क्या होगा, ये Bit जल्दी से यहाँ पर ख़राब नहीं होगी, यानी कि Bit जल्दी से ख़त्म नहीं होगी। घिस के Bit जल्दी ख़त्म होती है और इसमें देखिए इसमें सिर्फ ये खुरचता है, उसको घिसता नहीं है, सिर्फ खुरचता है, इसलिए यहाँ पर ये बिट जल्दी देखिए कितनी परफेक्ट तरीके से क्लीन हो चुका है। तो ये चीज़ अगर आपको यहाँ पर पहली बार अगर पता चल रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना। अब देखिए यहाँ पर मैं सोल्डरिंग करता हूँ। अब यहाँ पर भी आप एक चीज़ का ध्यान रखिए, जब भी आप किसी पॉइंट को सोल्डरिंग या फिर डिसोल्डरिंग करते हैं तो वहाँ पर आपका जो है पेस्ट ज़रूर लगना चाहिए। पेस्ट लगने से ऐसा है प्रॉपरली सोल्डरिंग आपका हो सकेगा या फिर डीसोल्डरिंग हो सकेगा। चलिए मैं इसको एक दो पॉइंट्स को इसके डीसोल्डर करता हूँ। डीसोल्डर अगर डीसोल्डर करना आपको नहीं आता है तो उसका मैंने एक कंप्लीट वीडियो बनाया, बहुत सारे तरीके बता के रखे हुए हैं, उसे आप मेरे दूसरे चैनल पर देख सकते हैं। उसे सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना। तो यहाँ पर इस तरीके से आप इसको भी डिसोल्डर कर सकते हैं। तो दोस्तों कभी भी आप सोल्डरिंग आयरन का इस्तेमाल करते हैं तो क्या कीजिए, हमेशा पेस्ट लगाते रहिएगा, उससे आपका बिट जल्दी गंदा नहीं होगा। अब यहाँ पर देखिए बिट दोबारा से काला हो गया। अब मैं दोबारा से मैं घिस के इस तरीके से क्लीन कर लेता हूँ और थोड़ा सा मैं इसमें पेस्ट लगा लूँगा और दोबारा से इसको थोड़ा सा और घिस लूँगा। देखिए दोबारा से क्लीन हो चुका है। अब यहाँ पर किसी भी पॉइंट को हम दोबारा से सोल्डरिंग इजीली कर सकते हैं। देखिए बहुत ही परफेक्ट तरीके से यहाँ पर सोल्डरिंग हो जाएगा। यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने सोल्डरिंग आयरन को क्लीन कर सकते हैं। वो कोई सा भी हो, भले वो साठ वाट का भी हो, तो उसे भी वैसे ही आप क्लीन कर सकते हैं। हाँ, जो ज़्यादा वाटेज के होते हैं वो जल्दी जल्दी वहाँ पर गर्म होके उसकी बिट को काला कर देते हैं, तो इसको भी वैसे ही मेथड से इस तरीके से आप क्लीन कर सकते हैं। ये भी गर्म नहीं है, गर्म होने के बाद ही इसको क्लीन करना है। वैसे करके बहुत हार्ड होता है, बाकी आपको मैंने प्रैक्टिकली बता दिया। और दोस्तों एक चीज़ और आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, आप जब भी सोल्डर वायर परचेस करते हैं तो अच्छी कंपनी का या फिर अच्छी क्वालिटी का परचेज़ कीजिए। ख़राब सोल्डर वायर जो जिसका जो यहाँ पर देखिए ग्रेड रहता है, इसका ग्रेड है साठ चालीस का, ये परफेक्ट यहाँ पर माना गया है। अगर थोड़ा सा ग्रेड ऊपर नीचे हो जाता है तो वो सोल्डरिंग वायर परफेक्ट नहीं होती है, थोड़ा सा वहाँ पर उसके लिए ज़्यादा हीट की जरूरत पड़ती है, इसलिए सबसे बढ़िया ग्रेड ये वाला माना गया है। भले वो किसी भी कंपनी का, ओजवाल का हो, भारती का हो या फिर किसी भी कंपनी का हो, उसमें ग्रेड देख के ही उसे आप परचेज कीजिए, तब जाके अच्छा परफॉर्मेंस देगा। और दूसरी बात है, आप जो पेस्ट इस्तेमाल करते हैं वो भी अच्छी क्वालिटी का होना ज़रूरी है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करके शेयर ज़रूर कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।